ब्रिटिश पुलिस अफसर जॉन सॉन्डर्स की हत्या कर दी गई थी। हत्या के आरोप में भगत सिंह और राजगुरु को अंग्रेज सरकार ढूंढ रही थी। लाहौर के चप्पे चप्पे पर जांच जारी थी। ट्रेन के स्टेशनों पर पुलिस तैनात थी। जो भी नौजवान लाहौर छोड़कर निकल रहे थे, उन पर सीआईडी की कड़ी नज़र थी। दो दिन तक भगत सिंह और राजगुरु छुपे हुए थे। उन्हें निकल भागने के लिए एक तगड़े प्लान की ज़रूरत थी, लेकिन वो सिर्फ दो लोगों के साथ संभव नहीं था। राजगुरु के दिमाग में एक योजना पक रही थी, लेकिन उसे काम में लाने के लिए एक और इंसान तक पहुंचना ज़रूरी था, और वो थी दुर्गा भाभी, Hindustan Socialist Republic Army HSRA की मेंबर, क्रांतिकारी भगवती चरण वोहरा की पत्नी। राजगुरु ने उनसे मदद मांगी, कहा, हमें लाहौर से बाहर जाना है। दुर्गा भाभी अपने बेटे के जन्म के बाद से क्रांतिकारी गतिविधियों से थोड़ी दूर थीं, लेकिन जब उन्हें पता चला कि भगत सिंह और राजगुरु को उनकी ज़रूरत है, वो फौरन तैयार हो गईं। उसके बाद जो हुआ, वो इतिहास का एक ऐसा किस्सा है जो कई बार फिल्मों और नाटकों में दोहराया जा चुका है। वो किस्सा जब भगत सिंह अपनी पत्नी और बच्चे के साथ अंग्रेजों के नाक के नीचे से निकल गए थे।